हे दोस्तों, राम राम जी, कैसे हैं आप सब? तो नए साल का पांचवा दिन पनीर के नाम। हाँ दोस्तों, आज है नया साल का पांचवा दिन और ठंडी भी मस्त ज़बरदस्त। तो चलिए, मैंने अपने चूल्हे में आग लगा दिया है। आप लोगों ने अंडे का भुज्जी खाया है तो हम लोग अंडा नहीं खाते हैं। जो जो नहीं खाते हैं उनके लिए मैं आज दूसरा कैप लगाई हूँ। तो पीछे जो मेरा बाल छोटा छोटा है वो चुरकी के रूप में निकल गया। इससे क्या होता है, कान में बिल्कुल नहीं सरकता, ये गले के लिए है, लेकिन मैं इसको सर पे लगा ली हूँ। कोई बात नहीं, हम तो सब चीज़ जुगाड़ और या लेते हैं। तो कहाँ थी दोस्तों? हाँ, अंडे का अंडे का भुज्जी आप लोग खाए होंगे, लेकिन आज मैं खिलाने जा रही हूँ आपको पनीर का भुज्जी। समय ना ज़्यादा लेते हुए चलिए इसका सारा सामग्री देखिए और कहीं मत जाइए, चाय चाय पी के आइए मेरे चूल्हे के पास। और मैं बनाती हूँ पनीर ka आमलेट कह लीजिए, भुज्जी कह लीजिए, जो भी कह लीजिए। तो बने रहिए दोस्तों और देखिए, एक बार ज़रूर बना के खाइएगा और अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा और नहीं अच्छा लगा तो कोई बात नहीं, हम और या लेंगे। तो दोस्तों बहुत बातें सातें हो गई, फटाफट बनाऊँ मैं, बने रहिए मेरे साथ। क्या हुआ, माइंड मत कीजिएगा। तो देखिए दोस्तों, देसी स्टाइल में ये रहा प्याज भर भर के, कड़ी पत्ता और उसके बाद ये है गाजर जो मेरे यहाँ सूख रहा था तो उसे भी मैंने गीला करने के लिए इसमें ले लिया। और ये है शिमला मिर्च, ये है टमाटर। दोस्तों टमाटर जो है मुझसे बारीक नहीं कट पाया है, कोई बात नहीं। टमाटर का जो सिस्टम है वो है नमक, जब नमक डालूँगी तो टमाटर शर्मा के गल जाएगी। और उसके बाद ये रहा बीच में हरी मिर्च। हरी मिर्च को मैंने बड़ा बड़ा काटा है ताकि बाबू जो है वो अच्छे से खा लेगा निकाल के। उसके बाद बारी आती है दोस्तों पनीर की। ये देखिए पनीर, तो पनीर को मैंने जो है रात में ही फाड़ा था, उसे ऐसे ऐसे हाथों से तोड़ लेंगे, मैश कर लेंगे और ये हो जाएगा भुज्जी टाइप का तैयार। और उसके बाद जो आकी बाकी रहेगा वो कढ़ाई में जाके भुज्जी बन जाएगा, एकदम घर का पनीर दोस्तों। देखिए एकदम मस्त ज़बरदस्त। और उसके बाद ये रहा मेरा चूल्हा और इसमें लगा दी हूँ मैं लकड़ी। चलिए दिखाती हूँ मैं आपको अब। तो दोस्तों यहाँ पे मैं कढ़ाई को साफ़ कर रही हूँ और इसके बाद मैं डालूँगी इसमें तेल। आप लोग तेल सरसों का या रिफाइंड का या फिर घी में भी बना सकते हैं, तो जैसे आपको लगे कंफर्टेबल आप लोग कीजिएगा। और दोस्तों उसके बाद इसमें थोड़ी सी जीरा डालिएगा आप लोग हल्का सा। और जब जीरा थोड़ी सी लाल हो जाए, बस हरी मिर्च पहले डालिएगा ताकि उसका जो फ्लेवर है बहुत अच्छा आता है।
तो जब हरी मिर्च हो जाएगी, फिर उसके बाद हम लोग थोड़ी सी उसको वेट करने के बाद कड़ी पत्ता डाल देंगे इसमें और कड़ी पत्ता के साथ में ही यहाँ पे प्याज डाल दी हूँ मैं, देखिए आप लोग। और उसके बाद प्याज को थोड़ी सी लाल होने तक, बहुत ज़्यादा इसको लाल नहीं करना है दोस्तों, बस इसका कच्चापन दूर हो जाए। और मैं यहाँ पे लोहे की कढ़ाई ली हूँ मैं, आप लोग लोहे की कढ़ाई नहीं इस्तेमाल कीजिएगा वरना हल्का सा काला हो सकता है। और अच्छे से कलर चाहिए तो आप लोग लोहे की कढ़ाई को स्किप कीजिएगा और बाकी जो आपके पास कढ़ाई हो नॉन स्टिक का या फिर एल्युमिनियम का कोई भी आप लोग लीजिएगा। तो यहाँ पे मैं चूल्हे पे था तो मैं लोहे का ली हूँ, उसमें थोड़ा सी आयरन भी मिलता है। उसके बाद ये है गाजर, गाजर को भी डाल दी हूँ मैं। हर सब्ज़ी जो भी हो आप लोग इसके साथ मटर भी डाल सकते थे, मैं मटर नहीं डाली हूँ क्योंकि मेरे पास नहीं था। और ये है शिमला मिर्च, और हल्का सा जब कच्चापन प्याज का दूर हुआ तभी मैं ये सब डाली। और शिमला मिर्च डाल के फिर सबको अच्छे से मैं भूनूँगी। हल्का हल्का जब इस ये सॉफ्ट हो जाएगा तो उसके बाद बने रहिए, मैं दिखाती हूँ आपको। ये हो जाने के बाद हल्का सा हम इसको ढक देंगे। और फिर अब देखिए, अब इसकी बारी जो आई वो है टमाटर डालने की। टमाटर जो है डाल के और उसके बाद आप लोग इसमें अपने स्वाद के अनुसार नमक ऐड कीजिएगा। और हाँ, इसमें हल्दी मत डालिएगा क्योंकि हल्दी से क्या होता है कि सब्ज़ी वाला फ्लेवर आ जाएगा। और थोड़ी सी पीसी हुई गरम मसाला एकदम हल्का सा डालिएगा। और उसके बाद ये थोड़ी सी धनिया पाउडर, बहुत ज़्यादा मसाले इसमें नहीं डालना है, थोड़ी सी धनिया पाउडर, ये घर का ही है, मैं पीस के रखी हूँ। और मसाला भी मेरा होममेड ही है। और उसके बाद जो है ये देखिए इसको भुनिए और हल्का हल्का आप लोग को जो है कलर काला काला दिख रहा होगा तो माइंड मत कीजिएगा, लोहे की कढ़ाई की वजह से हो रही है। बस इतना ही भूनना था हमें, हल्का हल्का। और इसके बाद हम इसमें सीधे पनीर को ऐड कर देंगे। ये देखिए पनीर डाल के ऐसे हल्के हल्के हाथ से मैश कीजिएगा। ये मेरा घर का ही पनीर है, आप लोग मार्केट से भी ला सकते हैं। और उसके बाद पनीर डाल के इसको फिर हल्का सा चलाएंगे और पनीर जो है इसमें मिल जाए अच्छे से तब तक चलाएंगे। और एक बार बस दो मिनट तीन मिनट के लिए ढकेंगे क्योंकि ये बहुत जल्दी होने वाली सब्जी कह लीजिए या अंडे की भुर्जी कह लीजिए या पनीर की भुर्जी कह लीजिए, तो ये है पनीर की ही भुर्जी। और आप लोग खाएंगे तो बिल्कुल आप लोग को नहीं लगेगा कि मतलब आप लोग अंडे की भुर्जी नहीं खा रहे हैं। <laughs> तो बस यही था, जितने भी वेजिटेरियन हैं उनके लिए मेरा ये डिश था। बस उसके बाद हल्का सा इसे ढकिए और बस हो गया दोस्तों। इसमें बस धनिया डालिए, धनिया की मात्रा थोड़ी सी ज़्यादा काट मतलब डालिएगा। बस अब इसको हल्का सा चला के मैं आपको दिखाती हूँ दोस्तों।
बस हो गया और इसे फटाफट निकाल लूँ मैं, क्योंकि लोहे की कढ़ाई है तो काली ना पड़ जाए। मैं निकाल के दिखाती हूँ आपको अब। तो दोस्तों ये देखिए बन के इस तरह दिखेगा और ये है पनीर की भुर्जी, लेकिन अंडे की भुर्जी का स्वाद इसमें आएगा दोस्तों। तो कैसा लगा आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों। तो पहले इसका नमक टेस्ट कर ले रही हूँ मैं। मैं क्या बताऊँ, अपने मुँह अपनी बड़ाई हो जाएगी। बस आप लोग एक बार ज़रूर बनाइए और बना के हल्दी डालना हो तो आप लोग डालिए, नहीं डालना हो तो मत डालिएगा। मैं मैं हल्दी नहीं डालती हूँ, क्योंकि अगर मैं हल्दी डाल दूँगी तो वो सब्ज़ी का फ्लेवर आ जाएगा। और बता दूँ इस तरह बना के ज़रूर खाइए, प्याज की मात्रा ज़्यादा कर दीजिए, जितना आपका पनीर है उससे थोड़ी सी प्याज बढ़ा दीजिए। बाकी मिर्च वगैरह आप लोग अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए, जैसे आप लोग खाना पसंद करते हैं, नमक वगैरह सब कुछ आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग ही रहेगा। और बाद में बोल पाई हूँ कि नहीं बोल पाई हूँ, पहले घोट लूँ <laughs> कि हँसते रहिए, हंसाते रहिए, जहाँ रहिए हमसे ज़बरदस्त रहिए दोस्तों। और फिर नए साल के पाँचवें दिन आपको बाय और फिर मिलती हूँ आप लोग के डिमांड के अनुसार। अगर आप लोग कुछ डिमांड नहीं करेंगे तो फिर ऐसी अटक मटक झटक कर लूँगी। <laughs> तो दोस्तों मेरी बातें दिल पे मत लिया करिएगा आप लोग। अगर कुछ आप लोग को बुरा लगता हो तो दिल से सॉरी और बाय।
ये सबसे फेवरेट मेरा है चपाती।
<laughs>
भले आप सो, सोच रहे होंगे कि बहुत बड़ा बड़ा है लेकिन हमको बड़ा ही पसंद है ऐसा ही पतला पतला।
चलिए खाइए और बताइए कैसा बना है।
अब मैं खा रहा हूँ। हम्म।
दोस्तों ठंडी बड़ी भयंकर है,
और ठंडी का तो कोई सीमा नहीं इस समय।
एकदम गबक के कंबल में जाइए, बोरसी में आग सुनकाइए। रे बाबा रे बाबा,
<laughs>
बहुत सर्दी है doctor, dough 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 बहुत सर्दी, डो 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 डो।
यो खा लो आओ जल्दी आओ। First class
First class बोल दिए दोस्तों। अब आप लोग भी बना के
फ़र्स्ट क्लास जैसे पनीर में पनीर की बात छोड़िए टमाटर बिना शिमला मिर्च का हमको पसंद नहीं है।
हम्म हम्म ये शिमला मिर्च ज़रूर खाते हैं दोस्तों।
मैं किसी भी सब्ज़ी में चाहता हूँ आप पनीर में अगर शिमला मिर्च डाल करके अगर पनीर की भुर्जी बनाते हैं तो दुनिया का सबसे बेस्ट आइटम।
चलिए
आपका नॉनवेज फेल हो जाएगा।
आपका धन्यवाद।
आप कभी ज़िंदगी में कहना कहेंगे कि हम नॉनवेज नहीं खाएँगे वेज खाएँगे।
चलिए धन्यवाद।
ये है सिस्टम इसका खाने का।
चलिए बहुत बहुत धन्यवाद।
नॉनवेज में नहीं वेज में।
हम्म वेज में।
अगर पनीर की भुर्जी खाना है तो शिमला मिर्च का प्रयोग करिए टमाटर का प्रयोग करिए गाजर का प्रयोग करिए।
हाँ। मुझे मुझे लगा कि आप कहने जा रहे हैं अगर, अगर पनीर का भुर्जी खाना है तो राजू के पास चले आइए।
हाँ तो ये तो हमारी पत्नी है भाई हम कहेंगे अगर बड़ाई करेंगे तो आपको लग रहा है कि हम पक्ष ले रहे हैं ऐसा कुछ नहीं है।
तो आके खा के देखिए।
आप स्वयं बनाइएगा आप बिना अंडे का हम इसलिए कि वेज हैं नॉन वेज तो है नहीं मुझको अंडा भी नहीं खाना है तो मैं यही खाता हूँ सबसे बेस्ट आइटम।
हाँ, हम्म। हम लोग वेजिटेरियन हैं। हम्म।
का कोई भी भोजन नहीं चाहिए लेकिन ये चाहिए।
<laughs> चलिए खाइए। ठंडी सर्दी के मौसम में तो खाया जाता है ये सब चीज़ें। बढ़िया है।
अब ज़्यादा भी खा लेंगे वेट बढ़ेगा कोई टेंशन नहीं।
<laughs> लेकिन पनीर की भुर्जी और चपाती चाहिए।
हाँ चाहिए क्योंकि इसमें गाजर है सब कुछ है।
हाँ हाँ।